अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर्स हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, रील्स पर अगर आप शॉर्ट वीडियो बना करके अपलोड करते हो, किसी भी साउंड पर लिपसिंग वगैरह करते हो और आपको वहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है डबल साउंड की, अगर आप जो है वीडियो को अपलोड कर देते हो और उसके बाद में उसमें से डबल साउंड आता है या फिर वीडियो को ड्राफ्ट में सेव कर देते हो और बाद में उसको सुनते हो, एडिट करते हो, तो आपकी वीडियो से डबल साउंड आ रहा है। अगर आपकी ये प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप रील्स वीडियो के डबल साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो मेरी इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए एंड तक देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। रील्स वीडियो को बनाने के बाद उसके अंदर से आपको डबल साउंड सुनाई दे रहे हैं। जैसे ही आप किसी भी साउंड पर लिपसिंग वगैरह करते हो तो वहाँ पर आपको दो साउंड सुनाई दे रहे हैं। वीडियो अपलोड करने के बाद में दो साउंड सुनाई दे रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम को ओपन करना है। उसके बाद में जो है अपनी प्रोफाइल के अंदर आना है। यहाँ पर कुछ इस तरह से जब आप प्रोफाइल के अंदर आ जाएंगे और जो यहाँ पर आप एक ऑप्शन देखेंगे रील्स का, इस रील्स के ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में ड्राफ्ट के ऑप्शन में जाएंगे। जो ड्राफ्ट के अंदर आपने उस वीडियो को सेव करके रखा है जिसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो आप क्या करेंगे, उस वीडियो पर क्लिक करेंगे। तो उस वीडियो पर जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया, उसके बाद में कॉर्नर में ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो एडिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। वो जो डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है उसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हो, यहाँ पर एक एरो का निशान आपको बता रहा है, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। अब वो जो डबल साउंड की प्रॉब्लम हमें आ रही है वो क्यों आ रही है, वो इसलिए आ रही है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये वाला, ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको कैमरा ऑडियो। तो यहाँ से जो है इसी से आपकी वो डबल साउंड की प्रॉब्लम सोल्व होगी। इसको आपको यहाँ से एडजस्ट करना पड़ता है। जब से ये ऑप्शन आया है ऑडियो कंट्रोल्स, तो इसको जो है यहाँ से हमें ऑडियो को अपनी कंट्रोल करना होता है। अब बहुत लोग क्या करते हैं कि इसको कंट्रोल वगैरह नहीं करते हैं और वीडियो को ऐसे ही अपलोड कर देते हैं। तो आपको यहाँ पर आकर के ऑडियो को कंट्रोल करना है, ऊपर नीचे जहाँ भी आपकी आवाज़ सेट बैठे वहाँ से इसको इस तरह से आप कर लेना और उसके बाद में आपकी जो वो डबल साउंड की प्रॉब्लम है वो यहीं से आपकी सोल्व हो जाएगी और उसके बाद में आप इसको डायरेक्ट यहीं से अपलोड कर सकते हो अपनी रील्स के ऑप्शन के अंदर। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।